जwestर दोस्तोर बंदह मातर, शिफसेना के दिन इससमय बिलकल भी सही नहीं चल रहा है शिक्सेना का मेन जो उत्राधिकारी है वो कौन है इसके बारे में अभी तक कुछ भी संशाए ग्लियर हो नहीं पाया है एक तरफ एक नाथ चिंदे जोकी शिफसेना नहीं या से ही आते हैं वो मुख्यमंतरी के बात पर बैट गए गये वहीं दूसी तरह वो द्व ठाकर जोकी शिफसेना के प्रमोक है उन्होंने साफ तोर पर कह देए कि एक नाथ चिंदे शिफसेना के दो सीम कहीं से कहीं तक है नहीं तो उस समय किसी को यह समझ में आ नहीं रहा है कि शिवसेना दरसल है कौन सी एक नाथ चिंदे वाली शिवसेना है या फिर उद्धर ठाकरे वाली शिवसेना है बीजेपी ने यहाँ पर अपनी उंगली तेडी करके खी जरूर निकाल लिया है और बीजेपी को यहाँ पर मतलब भी निकल गया है कोई उनकी सरकार का महाँ पर गठन हो गया है लेकिन बात अभी भी यही है कि महराश में सरकार अइस्थिर हो या ना हो लेकिन शेफस्टेना के पैरोतले जमीन जरूर निकल गई है महराश के पूर मुख्य मंतरी उद्धाव ठाकरे ने उस समय अपना आपा खो दिया जब रक्षा मंतरी राजनाद सिंग ने असलाम वालेकुम के साथ उनका बिवादन किया महराश टाइम से प्रकाशित एक रिपोर्ट में कहा गया है कि राजनाद सिंग ने ऐसा तप किया जब वे एंडी एक राजनाद सिंग के साथ अपने फोन कॉल को याद करते हुए कहा कि हम महाविकासा काड़ी गडबंदन का हिस्सा हो सकते हैं लेकिन हमने हिंदुत्व को नहीं छोड़ा है बता दे को दो ठाकरे ने मंगलवार 12 जुलाई को शिफ सेना के उन विधायकों के साथ अपने आवास मातोश्री में एक बैटक बुलाई थी जो अभी वी उनके प्रती वफादार है रिपोर्ट ने बताया गया कि बैटक में 30 से बैटे सदस्यों ने भाग लिया हाला कि इसमें ठाकरे आवास पर बैटक में मौझूद सदस्यों के नाम का खुलासा नहीं किया गया है बैटक के दोरा नुद्धव ने कहा कि उन्हें के इंदरी मंत्री राजनाथ सिंग का फोन आया जने इंडिये के रास्वादी पत के उमीदवार के लिए विपक्षी दलों के बीच आम सहमेती बनाने की जिम्मदारी सौपी गई है हाला कि राजनाथ सिंग के अभिवादन असलाम वालेकुम ने महराश के पूर सीम का पारहाई कर दिया जो कते तौर पर के इंदरी मंत्री द्वारा उन्हें बदाई देने के लिए एक अर्भी अभिवादन के इस्तमाल से बहुचक के रह गए थे बता दे के असलाम वालेकुम अर्भी शब्द है जिसका इस्तमाल मुस्लिम एक दूसरे को दूवा सलाम करने के लिए करते हैं वहीं केंदरी मंत्री राजनाथ सिंग की बाते सुनकर उद्व ठाकरे का उससा ही भढ़क गया और उनकात तोर पर कहा कि भले ही हम महाविकास अगाडी गड़बंदन का हिस्सा थे पर हमने हिंदुत्यों को नहीं छोड़ा है आपको इसे दिहान में रखना चाहिए वहीं रिपोर्ट के निशा ठाकरी के अस्विकरिती के बाद राजनाथ सिंग्ने उन्हें जाई शिराम के साथ शुपकामनाई दी गौरतलबे की 2019 के महराष्ट विधानसवा चुनाओं के बाद से शिफसेना ने उद्धाव ठाकरे के नेतरतों में अपने राजनितिक प्रतित दंद्यू कॉंग्रेस और NCP के साथ सरकार बनाने के लिए गड़बंदन किया है तबी से मुख्यमंत्री पत की खातिर हिंद्धों का त्याक करने का उनको अरूब भी लगा है वीर सावरकर के लिए भारत रतन के अपनी मांग को पीछे शोड़ दिया था और यही दर्शाता कि शिफसेना अब हिंदुत्व को अतनी तीवरता से आगे नहीं बढ़ाएगी जितनी पहले किया करती थी महराश में मुस्लिमों के लिए पांच परसंट तक का अरक्षन एक और ऐसी घटना थी जिसने यह और साफ कर दिया कि शिफसेना ने हिंदुत्व को अपने एजिंडे को छोड़ दिया है वही हाल ही महराश में सरकार से लाने के ढाई साल बाद शिफसेना का वर्श ने था एकनाश ने नेतरतों में पार्टी के कई विधायकों ने हिंदुत्व के साथ विश्वास घात का ही हावाला देते हुए उद्धा उठाकर के खिलाव बगावत कर दी थी इस विद्धरों का परणाम सरू भी महाविकास अगारी सरकार का पतन हुआ जिसके बाद एकनाश ने भाजपा के समर्थन से महराश के नाय मुक्यमंत्री बने है हाला कि इसमें अभी भी आंत्रिक कले कही सारी जारी है लेकिन इसके बाद भी जो चीज़े सामने आ चुकी है उनको तो हम जोटला नहीं सकते और ऐसे में संजे राहुत ने दुरापदी मुर्मू को लेकर जो अपना सपोर्ट जाहिर किया था उसके साथ उन्हों ने ये भी कहा था कि हम भाजपा को सपोर्ट कर रहे है तो कहीना कहीं वो भी साफता और पड़ यहाँ पर मान सिकता को दिखाता है